हलो भी श्रीय माइन पबजी लवर्स कैसे हो आप सब मस्त बिंदास फसके लास चकास तो गाइस में से ऐसे ही रहो और खुश रहो तो गाइस आज के दिन हम लोगों के यहां पे मतलब कल ही हो चुके थे 150 के सब्सक्राइब और फाइनली आप सबने मिलके यहां पर कम्पलित क सब्सक्राइब करें नाम पे गॉल्डणग बोल्डण Beyond क्लाउट मार्केट है तो इसकें इंदर यहां पे इवस रिव Show तرह गयरें मिशन अह बताऊंगी जो कि बभजी मोबाल के इनदर यहां पे एक एवेंट चल रही है जिसका नाम यहां पर golden moon cloud market है तो इसके अंदर यहाँ पे एक event है जिसमें treasure emporium करके आपको देखने को मिलेगा जिसके अंदर particular guys यहाँ पे एक week के बाद एक एक करके week खुलने वाला था जिसमें week 1 तो खुल चुका था पर आज के दिन यहाँ पे week 2 खुला है तो इसके अंदर guys में आप लोगों को यहाँ पे यह 2-3 mission ऐसे है जो कि बंदों को समझ नहीं आ रहे थे तो वो वाला यहाँ पे करके दिखाऊंगे तो first mission के अंदर लिखा है both the sky treasure ship once और second mission के अंदर है use the firework cannon on the sky treasure ship once तो guys एक आप लोगों को यहाँ पे ship के अंदर जाना है और दूसरे में यहाँ पे है कि आप लोगों को यहाँ पे ship के अंदर cannon है उसका use करना है तो यह दोनों mission में आपको करके दिखाऊंगी बाकी के दो mission easy है जिसमें लिखा है कि आप लोगों को grooming granite का use करना है तो अभी तक जो लोग game खेलना start कर दें उनको प्रताई है कि yellow color का एक granite मिलता है जिसको throw करते है तो उसके अंदर से gin निकलता है तो उसी granite का आप लोगों को use करना है और उसके बाद जब आप लोगों को first granite use कर लो ना उसका वापिस से आप लोगों को जो area है वो बढ़ाना है तो third mission में आप लोग granite को fake हो जिससे यहां पर go-roving granite use हो जाएगा और fourth mission के अंदर आप लोगों को जहां पर अपने first granite fake था उसी के अंदर दूसरा granite और fake देना है जिससे यहां पर जो area है और time है वो यहां पर आगे और बढ़ जाएगा ठीक है तो चलिए first or second mission में आपको complete करके दिखाते हूँ तो इसके लिए मैं क्या करती हूँ कि आप लोगों को map के अंदर rank में यहां पर irangle बीरामर और लिविक के अंदर sky high spectral mode देखने को मिलता है तो तीन में से कोई सब यह लगा के आप लोग game को खेलो मैं यहां पर solo में जो यहां पर irangle है उसको लगा के start कर देती हूँ अब सबसे पहले guys आप लोग देखोगे तो map के अंदर आप लोगों को total दो path देखने को मिलते हैं जहां से हम लोगों का ship निकलता है और last में यहां पर end हो जाता है तो map के अंदर आप लोग देखो यस नाया के side हम लोगों का यह जो एक ship है वो इधर से निकल रहा है तो आप लोगों को starting में ही उधर चले जाना है या डूसी trick आप लोग यह कर सकते हो कि path के beast में आप लोगों को dot dot देखने को मिलेगे तो उन dot के उपर भी आप लोग जा सकते हो क्योंकि वहां पे ship आता है और थोरी देर के लिए खरा रहता है तो first starting location पे ही guys आप लोग देख सकते हो जो हम लोगों का ship यहां से निकल रहा था उसी के पास मैं यहां पे जा रही हूँ और जैसे के मैं आपको बड़ा था first location आपका miss हो जाए तो आप लोग second third location से भी इसके अंदर जा सकते हो तो चलिए अब इसके अंदर में आपको जाके दिखाओ तो जो हम लोगों की हैं पे yellow color की रोशनी वाला location दिख रहा है उसी के अंदर आप लोगों को normally आज आना है और यहां पे आने के बाद आप लोगों को use पे click करना है जिससे यहां पे use हो जाएगा और use करने के बाद आप लोगों यहां पे ship के अंदर आ जाओगे तो first mission था जिसमें आप लोगों को ship board करना था तो first mission आप लोगों का ship के अंदर आने से ही complete हो जाएगा और जो second mission है उसके लिए भी आप लोगों को इसी trick से यह जो ship रहती है उसके अंदर आना ही पड़ेगा और दूसरे mission के लिए आपको करना क्या है कि यहाँ पर pass में ही आप लोगों को दो cannon लगे हुए देखने को मिलेंगे जो कि यहाँ पर एक छोटा सा cannon है और दूसरा यहाँ पर बरा सा cannon है तो यहाँ पर आने के बाद आप लोगों को एंटर गैनौन पर क्लिक करना है जिससे आप लोग इस cannon की अंदर आज आओगे तो यह एक तरीके से firework cannon है ठीक है यहाँ पर आपको दो cannon देखने को मिलते है तो एक बार आप लोगों ने फायर वर्ड कैनोन का यूज कर लिया है ठीक है इसी तरीके से आप लोग यहां पे इसका यूज करके एक लोकेशन पर चले जाओगे तो आप लोगों का दूसरा मिशन भी कंप्लेट हो जाएगा तो गाइस वीक टू के अंदर मैंने आपको श्यारो बाइ़!